आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम चटाकेदार, चटपटा और मज़ेदार hari mirch ka achar। जब आप ये खाने के साथ में खाएंगे ना तो ये अचार आपके खाने का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और उसके बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसको ज़रूर हिट कर दीजिए। अचार को बनाने के लिए सबसे पहले हम करेंगे कुछ मसाले रोस्ट। तो सबसे पहले लेंगे दो चम्मच धनिया, दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच ज़ीरा, दो चम्मच राई और आधा चम्मच मेथी दाना। अगर आपके पास यहाँ पे राई नहीं है तो इसकी जगह आप सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन मसालों को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें रोस्ट करना है, हाई फ्लेम पर इसे रोस्ट नहीं करेंगे। एक मिनट ऐसे ही रोस्ट करने के बाद फिर इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच Kalonji और फिर से इसे रोस्ट करेंगे। जब ये अच्छे से रोस्ट होते हैं ना तो इसमें से एक बड़ी अच्छी सी एरोमेटिक सी खुशबू आती है जो कि पूरे घर में फैल जाती है। तो बस मसाले हो गए हैं अच्छे से रोस्ट, इनको रख देंगे साइड में और हम ले लेंगे हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है और ये जो हरी मिर्च आती है ना मीडियम साइज़ की, ना तो बहुत ज़्यादा मोटी और ना बहुत ज़्यादा पतली, बस वही हरी मिर्च का यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे। फिर इसमें लगाएंगे कट, जिसमें हम स्टफिंग करेंगे मसाले की। सारी मिर्चियों में अच्छे से इस तरीके से लगा लेंगे कट। और जो इस तरीके की मिर्च होती है ना, ये बहुत ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है, तो ये खाने में भी बड़ी अच्छी लगती है। सारे मिर्चियों को अच्छे से कट लगाने के बाद में, और जो बहुत छोटे टुकड़े की मिर्ची थी ना, उनको भी हम हल्का सा काट देंगे, रख देंगे साइड में। फिर मसाले भी हो चुके हैं ठंडे, अब हम उन्हें पीस लेंगे। मसालों का अच्छा सा हमें एक पाउडर फॉर्म में बनाना है, इसे कोर्सली नहीं पीसना है। मसाले पीसने के बाद सेम जार में लेंगे बारह से पंद्रह लहसुन की कलियाँ, एक चम्मच रोस्ट किए हुए सफ़ेद तिल और थोड़े से धनिया पत्ते। फिर इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल और इसे भी पीस लेंगे। इसे पीसने के बाद में जो मसाला हमने बनाया था उसी में इस मिक्सचर को सारा डाल देंगे। फिर इसमें डालेंगे दो चम्मच आमचूर पाउडर, दो चम्मच नमक और आधा चम्मच काला नमक। नमक का इस्तेमाल आप अपने स्वाद अनुसार भी कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। दो बड़े चम्मच सरसों का तेल इस्तेमाल करेंगे। अचार वगैरह में अगर हम सरसों का तेल का इस्तेमाल करते हैं ना तो उससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद में ये मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इन्हें भरेंगे इन मिर्चियों में। इसमें अचार में जो नमक होता है ना, अगर वो थोड़ा सा ज़्यादा हो तो अचार बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इनमें अच्छे से भर देंगे इन सारे मसालों को एक एक करके।
इस तरीके से सारे मसाले भर देंगे मिर्चियों में और उसके बाद जो छोटे से मिर्च रह गई थी ना, जो हमने इस तरीके से कट लगा के रखी थी, उसको हम अलग ही रखेंगे। और नेक्स्ट लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसमें से धुआं निकलने लगेगा, फिर ये जो हमने भरी हुई मिर्चियाँ थी ना, वो इसमें डाल देंगे। फिर इसी के ऊपर डाल देंगे जो कटी हुई मिर्चियाँ थी। उसके बाद इसमें डालेंगे जो मसाला बचा हुआ था ना, जो मिर्च में हम भर रहे थे, बस वो डालेंगे। और फिर डालेंगे इसमें दो बड़ा चम्मच सिरका। यहाँ पे मैंने जो गन्ने का सिरका आता है ना, उसका इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे वाइट विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे आधा चम्मच पिसी हुई खटाई और इसे मिक्स कर देंगे। ये जो अचार है इसे हमें सिर्फ एक मिनट के लिए ही इस तरीके से हाई फ्लेम पर पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, इसे सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। बस ये हमारा हरी मिर्च का स्वादिष्ट अचार बनकर तैयार है। आप मेरी इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और अगर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।